अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं शेख रहमत अली, आप देख रहे हैं crime today news. नाज़रीन, gulamane mustafa committee के सदर मोहम्मद सरफराज खान ने एक वीडियो वायरल, वीडियो बनाई और हम तक पहुंचाई। इनका मकसद और मतलब यही है कि aimim के सुप्रीमो asaduddin owaisi के office और घर दिल्ली वाले पर हमला किया गया कुछ लोगों की जानिब से, उस पर इन्होंने मजम्मत की और उन पर कार्रवाई करने की बात कही। आगे क्या इन्होंने कहा, आइए सुनते हैं इन्हीं की ज़ुबानी। अलीम साबिर की ये रिपोर्ट देखिए।
औज़ुबिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं मोहम्मद सरफराज खान gulamane mustafa committee का सदर हूँ। आपके दरमियान में हाजिर होने का एक अहम मकसद है कि कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन के सदर व रुकन पार्लिमान हल्का हैदराबाद नकीब मिल्लत शहीनशाह सियासत अलहाज बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब के दिल्ली की ख़ियामगाह पर एक बदबख्ताना वाक़या पेश आया कल रात। मैं उसी की मजम्मत करने के लिए आपके दरमियान में हाजिर हूँ। मुझे समझ में नहीं आ रहा है कि सौ हिजड़े मिलके एक शेर का मुकाबला कर रहे हैं और यकीनन बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब की शान बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब है, हिंदुस्तान की आन asaduddin owaisi साहब है और हिंदुस्तान की पहचान अलहाज बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब है। और मैं ऐसा समझता हूँ कि हिंदुस्तान की नाक है बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब। लेकिन मुझे अफसोस के साथ ये कहना पड़ रहा है कि, अ, चंद अनसोशल एलिमेंट्स जो बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब के जो है ख़ियामगाह दिल्ली पहुंचकर उनके बोट को तोड़ा गया, उनके घर के शीशों को तोड़ा गया। मैं ये बोलना चाहता हूँ हुकूमत हिंदुस्तान से कि आपकी दिल्ली की पुलिस जो आपके अंडर में है, हिंदुस्तान की हुकूमत के अंडर में है, अमित शाह के अंडर में है, अमित शाह तुमको शर्म आनी चाहिए कि एक रुकन पार्लिमान के घर पे जो हमला हुआ है तो यकीनन ये आपकी हुकूमत की नाअहली की वजह से ये हमला हुआ है। और यकीनन मैं ये बात भी कहना चाह रहा हूँ आपसे कि बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब की खुदा ना खास्ता, खुदा ना खास्ता अगर खरोच भी आई तो यकीनन हिंदुस्तान हिंदुस्तान की जगह नहीं रहेगा, हिंदुस्तान यकीनन शोलों में तब्दील हो जाएगा। ये हमारा दावा है, चैलेंज है। हम आपको बारहा बोल रहे हैं कि बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब का तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत हिंदुस्तान की जिम्मेदारी है।
बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब की जो है तहफ़्फ़ुज़ हुकूमत हिंदुस्तान की ज़िम्मेदारी है और बैरिस्टर असद asaduddin owaisi साहब हर हमेशा कॉन्स्टिट्यूशन के दायरे में रह के, जमहूरियत के दायरे में रह के अपना हक मांग, मानना, मांगना जा, जानते हैं। लेकिन ये चंद लोग जो बौखलाहट का शिकार बन के, जो यूपी के इलेक्शन को मद्देनज़र रखते हुए आपके घर पे जो है हमला करा रहे हैं, ये ये जो है नामर्दाना आ, हमला है, ये कोई जो है उसकी बात नहीं है। लेकिन हैदराबाद, शहर हैदराबाद की गयूर अवाम, गयूर नौजवान, तमाम हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई, तमाम सेकुलर हैदराबाद के लोग ये सख्ती के साथ मजम्मत करते हैं कि बैरिस्टर asaduddin owaisi साहब के साथ ये जो वाक़या पेश आया, इसकी हम gulamane mustafa committee ki janib से भी जो है सख्त मजम्मत करते हैं। और मैं मोहतरम जाफ़र हुसैन मेराज साहब जो हल्के नामपल्ली के मुअज़्ज़िज़ रुकन असम्बली है, उन उनको भी मैं जो है मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ कि आपका बेहतरीन बयान जो एक एहतजाजी बयान था, उससे यकीनन हैदराबाद की आवाम को जो है हिम्मत आई और आपने हिम्मत अफजाई की। यही मेरे चंद कलिमात है। मैं ये भी बोलना चाहता हूँ इस मौके पे कि लगेगी आग तो आएंगे कई मकान ज़द में, लगेगी आग तो आएंगे कई मकान ज़द में, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है, यहाँ पे सिर्फ हमारा मकान थोड़ी है। बहुत शुक्रिया।